नमशकार दोस्तो रादे रादे तो डीटी में अब आपन रिवाइस करने वाले हैं Taxation of Charitable Trust Political Party and Electoral Trust इन लोगों का taxation इन entities का taxation कैसे होता है वो अपन सीखने वाले हैं काफी important topics हैं इसमें जो main taxation आता है इस chapter से वो आता है या charitable or religious trust अगर कुस कांड कर देते हैं तो इनके पर एक लगता है एगजी tax उसका question आ जाता है तो main chapter है important chapter है charitable or religious trust इसमें सबसे ज्यादा important है political party, electoral trust तो फिर भी इतना पूछा नहीं जाता है, आता ही नहीं है, main इसमें आता है जो क्या आता है इसमें क्या follow करते हैं, section 11, 12, 13 ये follow करते हैं, बाकी आप सारे section income tax के बूल जाना तो पाच हैड होते हैं, salary की income, house property की income, business की income, capital gain की income, other source की income, वो सब बूल जाना वो कुछ काम के नहीं होते है, section 11, 12, 13 ये अपनको follow करके charitable or religious trust की आपनको income निकालनी होती है अब सबसे पहले हैं देखेंगे charitable trust और religious trust होते क्या है, तो सबसे पहले हैं उसमें देखने वाले charitable trust क्या होते है, तो income tax में कुछ objective बता रखे हैं, अगर किसी trust का objective गरीबों की मदद करने का है, relief of war है, वो बन जायेगा charitable trust, किसी trust का objective एजुकेशन देने का है, सिक्षा देने क मतलब इस्कूल है, कोलेज है, यूनिवर्सिटी है, यह बन जाएंगे चरिटेबल ध्यान देना है, आपके कोचिंग इंस्टिटूट नहीं आएगा, कोचिंग इंस्टिटूट जो है, वो इसमें कवर नहीं होगा, उसको चरिटेबल ट्रस्ट नहीं मानते, वो एजुकेशन चरिटेबल ट्रस्ट, आगे बता रखे किसी ट्रस्ट को अब्जेक्टिव प्रकृति की रक्षा करने का है, एंवर्मेंट की रक्षा करने का, एंवर्मेंट का संग्रक्षन करने का है, परियावरेंट की रक्षा करने का है, तो बन जाएगा चरिटेबल ट्रस्ट, इंक्ल तो टोटल सिक्स पॉइंट थे, अगर किसी ट्रस्ट का objectiv इन में से कोई सा भी है, वो बन जायागा charitable trust. ऐसे एक पॉइंट के लिए गहां होग तो सबढ़ाने यह कोई पॉइंट के लिए इस स्टाइब लेये और इस पॉइंट के लिए जेनरल पब्लीक वाले सीडैट से ज्यादधा चाहे का की दिखनेस रिसइत हैंकि टोटल रीसिट का 20 पर्षेंट से ज्यादा चैनल का र संसे हैं जो तरहिए कि कैसी का गतन कर रहा है कंटा नोगण से ज़ाद़ चली जाती है तो चरिटेवन नहीं बनेगा और यह डालते ही क्या होंगे सब भड़ जाएंगे हो सकता है आपका परपस है कोतिंग खूलने का या पानी की बोतल सेल करने का वह बानलो आपका परपस पैसा का वान नहीं है आप गरिउकों के चाहिए इसलिए और को चींग खोली है तो आप गरीब बैच्चों को सस्ती के बाद क्या हो गया दुनिया में बागी सब चीजे हट बस ये छे चीजे ऐसी हैं जो चारिटेबल मानी जाएंगी लास्ट पॉइंट में चारिटेबल तभी माना जाएगा अगर आपके बिजनेस रिसीट टोटल रिसीट का 20 परसेंट से तक हैं तो 20 परसेंट से जली जाती स्कूल है अब स्कूल ने ईच्वल करती है औंसे वह उस दुकां से बच्चेट गहां से अब मालो वो इसकोल की जो दुकान की रिसीट है बुग बेजने वाली और यूनिफोर्म अगरा बेचने वाली वो टोटल रिसीट का 20% से जादा चली जाती है उसको मालने लेंगे यह लिमिट उपर वाले 6 पॉइंट में लगएगी एक और एक जामपर लेलो जैसे मालो एक ह तो सब्सक्राइब जलीगी कैंगरा यह जाती है पॉइंट पर वाले वाले से किल्य मिलियू बाकि कुए और कैम करते हो और विजनेसी less इसे केस में आपका रजिस्टेशन केंसल नी किया जाएगा जिस्टेशन आपका अगली बार माननों अगले साल आपका cholesterol najbardziej is 20% हो जाती है या कम हो जाती है तो ले लो exemption तो ऐसा है तो लाश्ट पॉिंट में ओली वो ही कःवर होंगे जिनका purpose क्या है main purpose सेवा करना पैसा का मोना जो सेवा करना जिनको main क्या मिल रहा है donation मिल रा है business नहीं कर रहे हूँ डोनेशन मिल रहा है, 80% क्या मिल रहा है, यह तरीके सी यह मतलब हुआ इसका, अब अपने एक section देखने वाले हैं, जो अपने आगे काम आए का, section 10.23C, section 10.23C में एक exemption दे रखी है, किसके उपर अप्लाई होता है, एक तो educational institution और medical institution, educational institution मतलब school, college, university, school, college, university, अगर यह education या medical relief के लिए बने है, और इनका दंदा नहीं है, और यह किसके लिए बने है, education या medical relief के लिए बने है, तो section 10.23C में एक exemption मिलती है, section 10.23C, section 10.23C, section 10.23C में एक exemption दे रखी है, एक exemption क्या मिलती है, अगर school, college, university, hospital, government के लिए अचरी की, पूरी की पूरी income क्या हो जाएगी, तो वह बन जाती है government वाली और अग government school वाली है या government college या government university या government hospital है तो उसकी income क्या उजाएगगी पूरी की पूरी पैसा कमाना होता है पर यह एक्जमिशन ले लेते हैं अब इनको एक्जमिशन कैसे मिलती है अगर इन प्राइवेट वालों की ग्रोस रिचिट एग्रिगेट रिचिट ग्रोड तक है प्रिवेस एर में तो इनकी इंकम भी क्या हो जाएगी फुली एक्जमिशन अपने इंकम हो 1 तक है तो फुली घंड टाए तो फुल्ल्य एक्जमिशन हो आप यहिए टू से करेंगे अग्रिगेट यह से कणे है कि उसकिये निटम तरूर जाप धिक चुलल इस स्कूल का नहीं पता है इंग्रिगेट करोद कि ढ fountain की तो उनके केस में जाओगा जिनका 5 क्रोड से ज्यादा चला गया, तो वो पॉइंट नमर 3 ना जाएंगे, तो कोई भी स्कूल, कोलेज, इंसुटी, होटिल है, जिनकी एग्रिगेट रिशिट 5 क्रोड से ज्यादा चली गई, तो उनको भी एग्रिवेशन मिल जाएगी, पर उनको क्या करना पड़ेगा, अप्रूवल लेना पड़ेगा, उनको एतनी ही से रिजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, रिजिस्ट्रेशन या अप्रूवल लेना पड़ेगा, और उनको जो एग्रिवेशन मिलेगी, कैसे मिलेगी, फुली एग्रिवेशन वाली एग्रिवेशन मिलेगी, जो चैरिटेब रूझ मेकल प्रखेश्कंट करें लो एसे हैं करना पड़ेगा उनको क्या करना पड़ेगा कि पूरी नहीं मिलेगी कैसे मिलती है वह अपन देख लेंगे और ध्यान देना यह स्चिन 10.3 इस पर लगता है एक तो एजड़ुकेशनल इंस्टूशन और मेडिकल इंड्यूशन स Saggere उह फॉल रॉला नगार वाले से जादा है तो तो फिर वो सक्षिण गवाल सब्सक्राइब ना बाकि योग वाले को मिलेगा ना रिलिफ आ' वाले को बाद के लोगों को मिलेगा वैसा हीँ बैसा कैसे मिलेगा वह स्वा पढ़ने वाले हैं section 11, section 11 में बता रहा है charitable और religious trust को consume कम होती है, मैंने बता है charitable trust क्या होते हैं, तो मैंने आपको already बता दिया, कुछ object ही बता रहा है, उनमें से कोई साव जोती है, यह कोई religious trust, इसकी definition नहीं दे रखी, religious trust मतलब होता है, मंदीर, मस्जित, गुरु दुआ रहा है, चर्च कोई trust खाली charitable होते हैं, कोई trust खाली religious होते हैं, और कोई trust ऐसी होते हैं, जो charitable और religious दोनों है, जैसे मालों एक trust है, उसकी school भी है, और temple भी है, क्या हो गया है trust, charitable and religious, तो charitable trust का question भी आ सकता है, religious trust का भी आ सकता है, और charitable and religious, ऐसा कोई question भी आ सकता है, यद आप क्षारीटेबल और रिल्सर्ट को कौनकुल से इंकम होगी इंकम बता रखेंए, हैं सबसे में इंकम इनकमा क्णुछे होती है hic. तो अपन क्या मनेंगे, नुर्मल डॉनीशन मिला, प्रॉस्ट के गुल्लग का पार्ट बनता है, वो भॉल्ग का पार्ट बनता है, उसको कम यूज़ करते हैं, जब तरस्ट बिल्कुल बरभाधी की कंडिशन में आता है, तरस्ट की देनिया हलत हो जाती है, तब उस गुल्ल किन में केया होटा है तो कौश्शं में нужdet क्लिए वो को सब्सक्र लिकेगा यह object आप हा यह होगे घिसेमें का इसा लिक्न सकता है को armiela कि मिल्सक कॉई लिक्क्त वांग और कोई लिमिट मी नहीं है, कितना भी कैस्व में मिलें, कितना भी वैंक में मिलें दूसरा ट्रस्ट को मिलते हैं government grant, government trust की मदद करती है grant दे के government grant भी दोतरे के होते है शानी नोर्मल और एक और कोर्पस फ्रश्म में गॉर्वर्वेंट गाण लिख रख रखहा या पन मानते है No already और कोर्पस लिख रख कात तो आपन मानने लेड़ा देशाना हो इसके लावतर त्रॉप Elsa's को आपनी इनकम उते हैं कैसे ऑपनी प्रोपरकी टॉपरटी इसे इनकम होती है कैसे नकम होती है क्या करती है इसके अलावा ट्रेस्ट की इंकम हो सकती है इसके अलावा फिजनेश की मेंडेकल रिलीज्ट देती है ऐसे मां लो एक स्कूल है एक उस्पी रहा है उसने का होस्पी सब्सक्रांब एक उसका उसा हो सकता है, अगर आगे जाते पर रोड़ी दूसर दन्दर न कर सकते है, जो आपका में अभ्यक्तिव एक विजनेस करना चाहूं तो आप कर सकते हैं इसके लाब पर टे लाफ जो सकते हैं क्लेज्ट के लगेगा वह करके देख करते हैं सबसे पहले कोर्पस डोनेशन तो क्या होगा कोर्पस डोनेशन पूरा का पूरा अपने कर देंगे बस उसके लिए कंडिशन है को आपको सेफ मोर्स ने जम्मा करवाने क्योंकि वो ट्रस्ट के गुल्लक का पार्ट बनता है तो को आपको 11-5 सेक्शन 11-5 में कुछ मोर सबसे लिए कि अब है बनाता था है तो सेफ मोर्ण फेल रखेंगे के बेंक में अफडी खरवा दो या कुछ सेफ जगह बता रखें वाहां वहाँ इंवेस्ट कर दो भंधि कर दो तो आपको आगे जाके बतावड़ेगा special rate taxable एक section आये का 115 BBI महां ये deemed income बन जाएगा और एक special rate लग जाती है special rate बन जाती है अगर corpus donation को जमान नहीं करवाते तो जमा करवा देते हो तो fully action जब आपन trust की total income निकालेंगे corpus donation को लेंगे निल अगर आपने क्या करवा रखा है तो जमान नहीं करवा रखा तो 115 BBI में special rate taxable होगा 30% की rates है दूसरा corpus government grant गौर्पस वाला फुली एक बन जाएगा इसको ऐसे कोई condition नहीं है ये तो पूरा ऐसे एक बन जाएगा आगे बाद रखा है ट्रस्ट को एग्रिकल्टराल इंकम होगी है या तो fully एक जाएगी इसके लाबा 1023C में .102 है या तो trust की कोई school वगरा है hospital वगरा है जो government द्वारा finance है तो इसकी इंकम जाएगी या ट्रस्ट की इस्कूल कोलेज इंकम फुली एक्जम्ट वाने अब उसके अलावा ट्रस्ट को अगर अनोनिमस डोनेशन मिलता है यह separate रखेंगे तो कि यह इस special rate लगती है 115 BBC में ट्रस्ट के case में दो special rate लगती है 115 BBC एनोनिमस डोनेशन और 115 BBI में कुछ इनकम बता रहे हैं कुछ इनकम बता रहे हैं बस वाले आप इनके अलावा कोई और गृऊच कोई और कोंसे इंकम बच गई नोर्मन गवर्मन गान गान बच गया एक बिजनेस वाली इंकम बच गई इन सब को अलग क्या करेंगे 15% तो इससे देंगे fully एंडिया में इंडिया के अंदर चर्डिबल और रिलिजिस परफस्ट में खर्च कर दोगे उतना आपको एक्जिंशन मिल जाएगा जैसे में आपको एक जंबल दू मालोक ट्रस्ट को क्या हुआ था एक तो कोर्फस्ट डोनेशन मिला था जो उसने इलेवन फाइफ मोड में जमा करवा दिया वो था 10 लेक्स का इसके अलावा उसकी एनी अधर इंकम थी बस और को इंकम दी थी वो थी मालो 14 लेक्स क्या करेंग 24 लेक्स अब 24 लेक्स में आपको डिश्री मिल गी कि इतना वाउंट इंडिया मेंब अप कर दियाख कर दिया मंम से अपने 20 लेक्स इंडिया मेरे कर देडिया प्लाईटिक यहां धれांत अपने क्लेक्टिकृक्ष 15% वाली और 85% वाली कहा मिलती है section 11 यह होती है section 11 11 11 तू में मिलती है 15 percent का standard remaining 85% में जितना खर्च कर दोगे उतना फिर्च जाएगी इन ये इंकम सारी इंकम आ जाएंगी कुछ को छोड़ कि कुछ को इसे चोड़ दो को परस ग्रवर्मेंट गांड चोर दो एंगरिगल से इंकम छोड़ दो 1023 विसी का पोईंट वन और टू है तो वो छोड़ दो और अनोनिमस टोनेशन चोड़ दो उनके लाब बाकी सारी इंकम लेलो कैसे लेनी इंकम एक बार मैं पढ़ा देता हूं फिर लास्ट में आपको एक फोर्मेट बताऊंगा फोर्मेट में आपको वैल्यू डाल दी है आपका अंसर कभी गलत नहीं होगा किन की चीज़ों का डिदेशन आपको मिलेगा ट्रस्ट कोई भी रेवन्यू खर्चे करता है अप्लाइड मान लेंगे यहां देना ट्रस्ट के केस में डेप्रीशेशन कुछ काम का नहीं होता डेप्रीशेशन आप बूल जाओ इग्णोर गरो डेप्रीशेशन को यहां ले एप्लाइड मानि को हौ्या दीसरा वह क्या हिसा गर्रे किसी दूसरे ट्रस्ट सो अप लगरा वाला द्रश्ट चिर अबैप den सब्सक्तरब़ ciao बनता है डोनेशन गीवन डोनेशन आपन दे रहे हैं सब私家 mi किसे दूसरी राइडिसर ट्रच को तो एकितना वाल थो अप्लेशन दिया उसका 85% in the two-ודiy ईसले चिरस्ट को वनकुर्ड करोनेशन दिया तोêtes वणोड़ानी सिनल नहीएग अ अगर आप किसी दूसरे ट्रस्ट को डोनेशन देते हो तो अप्लाइट तो मानेंगे लेकिन कितना मानेंगे 85 परसेंट इतना भी दिया उसका 85 परसेंट यह द्यांसित देख लिए न यह वाला प्रेंट इसका अगला बता रखा है आपने कोई भी खर्चा करने के लिए चाहिए वो revenue खर्चा हो चाहिए capital खर्चा हो कोई भी खर्चा करने के लिए आपने लोन लिया जैसे माला आपने एक building purchase करने के लिए लोन लिया था ट्रस्ट ने 50 lakh का लोन लिया था ट्रस्ट ने building purchase करने के लिए अब ट्रस्ट ने 50 lakh की building purchase है अब आप लेके ख़र्चा करते हो तो ध्यान देना लोन लेके ख़र्चा करते हो तो उस ख़र्चे का डेट्चिन नहीं मिलता वैसे तो खर्च आप गाम लेकर फिर droppedetin平 पैमेंट करेगा जितना रिपीमेंट करेंगा उसके अप्र्णा अपने मौन लेके कि क्र Smells黄 करोग 만 कर देख्या है वह इसी हैं अब आगे पीशंट के खिर है आपने एक स्पेशल बाते देख लेते हैं आपने अस्याट के को 나오यांगि इंहYY तो उस असेट में बूल जाओ किसी भी एर में दिमाग से निकाल तो अपना अप्लाइड मान रहे हैं किसी भी एर में नहीं मिलेगा अगे बता रखाए आपने कोई खर्चा किया उसे अप्लाइड नहीं मानेगे अगर आपने खर्च कर दिया या कई और इन्वेस्ट कर दिया तो वह बन जाता है 105 BVI में डीम इंकम तो आप उसको खर्चा कर दिया क्या मान लेंगे अप्लाइड नहीं मानेंगे उसको आगे बता रखाए ऐसे तो क्या हो जाएगा बार-बार दिया लेकिन आप दूसरे स्कों दे रहे हो मानें दे रहे हो लेकिन आप दूसरे ट्रस्ट को क्या दे रहे हो इसको आप corporis donation दे रहे हो तो उसको अपन applied नहीं मानेगी उसको applied नहीं आपने दिया। दूसरे trust को मानलों, पर कॉर्पस donation आपने दिया। दूसरर trust क्या करेगा? Copus donation को safe mode में पठक देगा और fully aggime कर वाया है। वो भी तो रजिष्ट है, फुल लेग्यम करवालेगा, उसके एंट से इंकम टैक्सेबल भी नहीं हुई, और आपको भी अग्यमिशन दिक्कती दिक्कत हो जाएगे, तो इन्होंने बोला उसको अप्लाइड नहीं मानेगे, तो नॉर्मल इन्होंने देते हो ठीक है, नॉर्म सब भूल जाओ, पाच हैड के प्रोविजन सेटो, प्रोविजन का क्लविंग वोजन सब भूल जाओ, चैप्टर 6 से की डिड़क्शन वो भी बूल जाओ, काम की ही नहीं है आपर, यहां बिल्कुल अलग समझो इसको, बिल्कुल अलग चैप्टर रही, इंकम टैक्स की बा बाकि कुछ काम करने, इंकम टैक्स को बाकि बूल जाओ आप, तो बाकि बाकि सेक्शन काम की ही, ना तो ट्रॉस्ट के एदर सोर्स की प्रोविजन लगते हैं, बाच हैड में निकालते हैं, फिर कुछ नहीं करते हैं, यहां तरीका चलता है, तो लेंग बीडिइं के के तो आप क्या करना, 30% खर्चा डिस अलाव कर देगा, तो आप उस लिए है, फिर बैलेंस को अप्लाइड मालते है, सेम तुसे हुआ ही, पीजी बीबी का याद करो 40 आएगे, एक 40 आए थी पढ़ाया था मैंने आपको PGP अगर ट्रस्ट किसी खर्चे का पेमेंट 10,000 से जज़ादा का, कैश वीड़ेर चेक करते है, जैसे मालों ट्रस्ट ने 5 लेक की सेल्टी का पेमेंट करते है, डिसलाव करते है, अप्लाइड नहीं मानेगे, जब कि वो रेवन्यू खर्चा है, अप्लाइड मान सकते हैं देलें तो रेवन्यू खर्चों के केस में, ट्रस्ट के केस में दो सेक्षन अप्लाई होंगे, तो 40 AI है, रेजिडेंट को पेमेंट करते हैं, 30% डिसलाव हो जाएगा, प्लाइड नहीं माने जाते हैं, इंडिया में खर्च करने हैं, इंडिया में खर्च करने हैं, देखो, वो तो आती ही नहीं इंडिया, डिसलाई खर्च करने हैं, कहां करने हैं, इंडिया के अंदर करने हैं, मानलो को कोई फोरं का मनता था, एकी साम एंडिया आ रखा था, और ट्रस्ट ने उससे इंडिया में कुछ करां लिए, इंडिया में करना आगे बाता रखा है के मालों अल्ले एडर्स में लोज थे और टो क्या हुआ अल्ले शुट अवल्लिकेशन च्राइब जादा हो गया एक्सेस एप्लिकेशन हो गया अग्सेस बेस्टेंटी को गाए जिसको अपने ऐसे भी बोलते है, access application और access of expenditure over income, एक तरीके से earlier रिल्म में loss हो गए, उनको set of कर सकते हैं तरश्ट के सारे loss पुराने डूप जाएंगे, set of नहीं मार सकता, ना जो loss करी फ़रवाड होते हैं, ना set of होते हैं, डूप जाते हैं, आगे बता रखका है, एक फालतू point कोई trust है, जिसका temple है, mosque, गुरुद्वारा, जाजमन, तो trust को religious property है, और trust को उस religious property के renovation repair के लिए donation मिला, वो normal donation था, उसको normal होते हुए भी आपन क्या मान सकते हैं, corpus मान सकते हैं, तो कोई trust क्या है, trust के पास temple है, mosque है, डूद्वारा, church है, कोई religious property है, और उस religious property के renovation repair के लिए trust को पूरा एग्जम्ट करवाएगा सब्सक्राइब आपको से जमा करना होता है एक तो उसको से जमा करना है और आगे जब उसको खर्च करो तो इनोवेशन रेपेर पर खर्च करने तो नोर्मल उतल बीबिबो पर क्रूप अजयाएगा और वह फुली अजयाएगा फुली एकिम्ट हो जाएगा, fall to point तो जाधा काम का नहीं तो लास्ट पॉइंट एक काम का है, trust जो भी amount pay करेगा, जो भी खर्जा करेगा, उसको apply तो मना जाएगा, लेकिन कैसे paid basis, trust अगर एक्चिव में payment कर देता है, तो ही apply मानेंगे, तो ही direction देंगे, चाहे trust accrual system follow करें, च trust cash system भी follow कर सकता है, trust कोई company नहीं होता, trust क्या होता, individual HOF, AOP, VIOI, artificial, juridical person, इस category में आता है, artificial, juridical person होता है, register trust, तो इस category में आता है, तो cash system भी follow कर सकता है, तो cash system follow करें, चाहे अगर एक्चिव फोलो करें, deduction कैसे मिलेगी, paid basis पे, new basis पे, चाहे अगर एक्चिव फोलो करें, cash system वो कुछ काम के नहीं है, वो कुछ काम के नहीं, paid basis पे मिलेगी, तो trust को एक खर्चो का payment करना है, ये था पूरा special point जो आपको अच्छे से cover करने है, क्योंकि आपको फिर इनी के basis पे, चीजे less करने है, 15% तो आपने less कर दिया, फिर amount applied आप less करोगे, तो इनी points के basis पे आपको less करना है कि applied माने या ना माने, less करे या ना करे, अब अगला point ज्यादा काम का नहीं है, ये है deemed applied वाला case क्या है, ये क्या psychopath बोलता है, gaan you trust को मानलो previous year में income receive भी ही नहीं, previous year में income receive ही नहीं, कि अब प्रिवेस हेर में मालें तश्ट कुछ इंकम थी जोड़ी नहीं कटिए नहीं कि है था इणको आया कई तो होया के क्रम्हेंक बात करने . आर् वांगोको से अधिने करके करने हैं कि जो इंकमट को रेशीळंतर अीत हैं वो उस income को या तो जिस year में receive हो जाएगी उस year में apply करतेगा या उससे next year में apply करतेगा अगर trust ऐसा नहीं करता जिस year में वादा तो यह क्या करे उस income को trust की deemed income बना दे ऐसा वादा करना पड़ेगा और deemed income बना दे तो क्या होगा 115 BBI में चली जाएगी special rate से taxable हो जाएगी कोई deduction नहीं मिलता तो trust को income receive नहीं होती प्रिवेस year में trust को deemed apply के less कर सकता है पसे वादा करना पड़ेगा और वादा तोड़ देता है अगर trust तो फिर trust के हाथ बुरा हो जाएगा जो income उसे deemed reply वानी थी वो बन जाएगी उसकी deemed income जिस year में वादा तोड़ा जिस year में वादा तोड़ा उसे में बन जाएगी उसकी deemed income अब इसमें बता रखा है यह वाला point है अगर trust cash system follow करता है तो कुछ काम का point है नहीं ही क्यों नहीं है देखो cash system follow करता है तो trust अपनी income में क्या लेगा जो income उसको receive हुए वो लेगा cash basis में लेगा जो income उसको receive हुए वो इसकी income का पार्ट होंगे अगर trust cash system follow करता है तो 3 lakh नहीं होगी यह 3 lakh उसकी income का पार्ट हो नहीं होगी तो इनको apply मानने की जड़ती नहीं है जब trust ने इसको income पनाया ही नहीं तो apply मानने की जड़त क्या है तो यह point ignore हो जाएगा कुछ काम कर देगा कुछ काम कर देगा अगर cash system का question आ जाए बस इतना different हो रहा है एक ही point different होता है यह वाला कि trust को कुछ income ऐसी दिरख्ये question में जो receive नहीं होगी तो उसको less करोगे क्या less करोगे क्या less नहीं क अब बिचारे को लास्टे पर इसे करेगा विचारा तो उसको भी वह लेक्स टियर में खर्च नहीं करता तो नेक्स टियर में यह क्या करेग अब आते हैं अब आते हैं अपन सेक्शन 11-2 वाले इंगे यह क्या है अगर ट्रस्ट अपनी इंकम को accumulate या set apart करता है तो अभी ट्रस्ट को reduction मिल सकते हैं अकुमुलेट या set apart मतलब ट्रस्ट को मानलो आगे जाके बड़ा मंदीर बिलागा है या ट्रस्ट को मानलो यह द्रम्शाला बनना नहीं है अब मंदीर द्रम्शाला एक साल की इंकम से तो बनेंगे नहीं ट्रस्ट को पैसा इखटा करना पड़ेगा तब जाके बड़ा मंदीर बड़ा इंकम को और छहीं ह मानलो ट्रस्ट को इंकम थी 40,000 थी अधर इंकम से 15 50 क का ले लिया बचे कितनी इंकम 34,000 च 20,000 ट्रस्ट ने इंडिया में अपलाई करती है 14 लेक की ट्रस्ट की अभी विध टोटल इंकम बच लिए है कि प्रश्च चाहे तो 14 लेक को पूरे के पूरे को या तो या इसमें कुछ पार्ट क्या कर सकता एंक्वूलेट कर सकता है एंक अगर ऐसीफ नील्डक वनाने का द्रम्षला नहीं ऑनका गबसेंहों विस्मड़े कोश जाएगा जाएा कि प्रटाना पड़ेगा कर देंगे जितना अकुमुलेट कर सकता है अब कंडिशन उसके लिए अब कंडिशन तो मिल जायेगा लेस तो कर देंगे कंडिशन आप को क्या करना पड़ेगा ट्रस्ट को अससिंग ओफिसर को एक statement फणिश करना पड़ेगा form no.10 में वो भी कब तक करना पड़ेगा रोए की जू डू डेट है उससे कम से कम दो महिने पहले तक statement फणिश करके बताना पड़ेगा कि उसका period क्या है accumulate कितने time के लिए करना जाता है गया है इंसीटिटट बनाने क्या मलाने मशन पड़ेगा पैसे आउंसने accumulate करी करी गया अफक से लिए मोर में जमा करवाने कब तक करना हैं प्रिवेश में बंडिय सब्सक्राइब फार्ट मार्च मार्च तक जब से फीर स्चमा कर दुकर देए मांसरा बें पर तब तक क्या करना है ऐसा नहीं कि याशी मोड आए से फोर में जमा कर आदे उस पैसे कोशा में कंडिशन नहीं लिख रहा है अगर ट्रस्ट मालों गलत यूस करता है या यह यूस ही नहीं करता तो वह बन जाएगे ट्रस्ट की दीम्न इंकम और राव बहुत बुरा हो जाएगा द्रस्ट की यह हो जाये जो भी डिम इंकम बन रहे हैं न सारी कहा जा रही है वर नाइट रहे हैं तरश्ट अगर इस अकुम्लेट वाली अमॉंट का गलत यूज करता है या यूज ही नहीं करता 113 में बन जाएगी टिम इंकम कैसे बनेगी अपर देख लेते हैं सबसे पहले भी उटलाइगे तरश्ट ने 10 रुपे अकुम्लेट की है तो जीस इन में गलत यूज किया उस इन में जाएगी डिम इंग जाएगी ट्रस्ट ने उस अमांट को जो जो पी एड मांगाता उसने उसमें यूज ही नहीं किया पूरा पीरेड कितना मांग सकता मैक्स यह मानलो कैसे प्रिवेस यह 21-22 में ट्रस्ट ने 10 लेक्ट किये मानलो इतुपा लेक्ट और ट्रस्ट ने 5 यह मांगे ते 5 यह में वो यूज करेगा तो फाइफ यह काउंट कैसे होंगे बैए तो यह देखो 21-22 से इंकम अकुमुलेट करिए तो 22 23 23 24 24 25 25 26 उसको कब तरक्ष करने हैं यह पैसे 26 27 तरक्ष पाच साल में खर्च करने हैं 21-22 में उसकी 14 लेक की इंकम आरी थी 10 लेक हो अकुम्लेट कर लिया 21-22 में तो 10 लेक को कब खर्च कनना है पाच साल का राइम होता है मैक्सिमु तो 21 22 से कौन्ट नहीं होंगी 22 23 से कौन्ट होंगे 21 22 कर रहा है 21 22 जातु खतम हो चुका उस इसे इंकम वो अकुम्लेट करिये उसने तो 22 23 से कौन्ट होंगे तो 5 एर में उसको खर्च करने हो 26 27 तक माल वूझ ने 10 लैक में से 7 लैक रुपेस ली खर्च किया तो क्या होगा प्रश्ट एर में इसे एक साल वांगातो ने जया है इसे मानलो इसे सरी में उसको खर्च करना है उतने सालो में वो पैसा खर्च नहीं करता हो जो लाश्ट पियर करता है सब्सक्राइब फोगचम डेखता है, फोगे दुर्पं का जो यसमें काइब किया ऐessenhã, वैब आप Dlatego सब्सक्राइब जो सब्सक्राइब जब उसको मंदिर बनाने में यूज़ करना है तो गलत यूज़ करता है या या यूज़ ही नहीं करता तो वन जाएंगी डिवन इंकम कि यह अपने देख लिया अब आगे बढ़ते हैं कि अधिक क्यों इसे बाते बता रखी है सबसे फ़िए विजनेस की इंकम को सा मेन उब्लिट की वाला बिजनेस तो उसकर बन का मान लेते हैं एक कंडिशन है मेडिकल शोप वाले बिजनस से जो इंकम हो रही है उसको भी इंकम मान की 15 परसेंट लेस्ट कर देंगे इतना खर्च कर देंगे बस एक कंडिशन अब इसमें पॉइंट बता रहागा फालतू सा पॉइंट सब्सक्राइब इसका पॉइंट को सब्सक्राइब को इसका नहीं अब आजब आगी को सक्षिन 10 में कौन सी एक्जिमिशन मिलती है यह गवर्मेंट वाला है फुली एक्जिम वह भी मिल जाती है एक और मिलती है 1046 और 1046 से यह क्या होता है बिल्कुल काम का नहीं होता है कार्ट ना हो तो कार्ट देना 1046 से क्या होता है यह गवर्मेंट में कुछ प्रिख इंसिटुशन होते हैं एक तरीकी से गुर्मेंट ट्रस्ट या गुर्मेंट इंसिटुशन होते हैं जिनका कुछ स्पेसिफिक ओप्जेक्टिव होता है उनकी इंकम टुछ तो यह तो यह तो मिल जाएंगी बाकि सेक्शन 10 में कोई भी सच्छन जैसे सेक्शन 10.2 है 10 इनकी कोई एक्जिम्ट करते हैं बाकी कुछ नहीं मिलता क्या लगते हैं 11-13 यह लगते हैं अब आज हो capital gain, वाली मिलती है, यह बन जाएगा capital gain कोई index वगरा नहीं करना कि आपने long term शोर्ट टम यह देखेंगे कोई इंडेक्स वगरा कुछ नहीं होता, सेल माइनस कोष्ट, ट्रस्ट ने एक बिल्डिंग पर्चेज करेंगे 10 लेग में, और 15 लेग में सेल कर दी, 15-10, 5 लेग की ट्रस्ट की क्या बना देंगे, capital gain की इंकम, capital gain की इंकम क्या बनेगी, any other income, वही क्या करेंगे उस वेसे, 15% क पर देंगे और remaining 85% में ट्रस्ट यतना खर्च कर देगा, उतना डेक्सन देगे, अब इसमें एक point दे रखा है, क्या point दे रखा है, trust ने क्या किया, पुराना असेल किया, पुरानी बिल्डिंग खरीदी और एक नई बिल्डिंग खरीदी, एक नया land खरीदी तो, जो नया असेट में trust ने investment किया है, मैंने बताया था, आपको कि trust building purchase करता है, लेन purchase करता है, कोई capital खर्चाब भी करता है, तो trust को पुरा का पुरा अपना applied मान लेते है, लेकिन trust ने क्या क्या है, पुराना बेज के नया खरीदा है, तो पुरा अपना applied मान लोगी था, मानलो trust ने पुर पुराने असेट को जो trust ने सेल किया, उसकी कोष्ट कितनी थी, वह मानलो पुराना असेट था, 4 लेक का, 4 लेक का खरीदा हुआ था, जिसको trust ने सेल कर दिया, तो 20-4, difference amount 16 लेक को क्या मानेंगे, अपना applied मानेंगे, अगर मानलो trust पुराना बेज के नया खरीदा है, तो यह करेंगे, पुराना नहीं बेचता trust, ऐसे ही अपने fund से नया खरीदा, तो पुरा 20 लेक अपना applied मानले थे, देखाता ना अपने capital expense of trust पुरा applied मानले थे, लेकि पुराना बेचके नया खरीदा है, तो cost of new minus cost of old, cost of new minus cost of old, डोलो का difference अपन क्या मानेंगे, applied मानेंगे, के example देख तो तीनो case में क्या हो जाता है, कितने में नया purchase किया, वो applied मानले थे, capital expense of trust पुरा applied मानले थे, लेकिन trust ने भादूरी नहीं करी, पुराना बेचके नया खरीदा है, तो cost of new, नया कितने में खरीदा हो ले लो, minus पुराने की cost क्या थी, पुराना sale कितने में किया हो नहीं, तो लोग डालते हैं तो उसमें यह थोड़ी लिखते हैं कि यह मेरा नाम है यह मेरा पता है और दान डाल देते हैं नोट के उपर ही लिखते हैं आई चिलए है झात टबंडों आपर बोर्टी बेंटांवी में कटो है और घ्रची वें लोग काफे सारे लोग है आदाल पेटि में पैसा डालते तो अगर बहुत ही को तो फॉल αυτा हैर नहीं कर करेंगे तो पूरा क्या मानेंगे नॉर्म ने लिखा हुआ है अनुनिमस कार्ड दो लिख लो नॉर्मल क्या है नॉर्मल है पुरा कमालो एक मंदीर को पॉर्म को कर दो हैं नॉर्म का कैम hiç कि ठाक्रू नॉर्माल क्या है मालों एक trust है इसकी school भी है और temple भी है और एस ट्रस्ट को एन-oniverse donation receive हुआ कितना 10 lakhs का अब क्या करोगे अब क्या करोगी अगर यह 10 lakh temple के लिए मिला है जैस के लिए मिला मिला 10 lakh तो फिल बंजाएगा normal तो यह बंजाएगा normal तो बन जाएगा और अगर इस टेंपल के लिए तो क्या मान लेंगे नोर्मल और बाकी बचा वह टू लेक्ट यह चला जाएगा अब 115 BBC में जाएगा कि टेक्सेवल कितना होगा यह पूरा नहीं होगा यहाँ छूट दे रखिए एक लिमिट दे रखिए क्या दे रखिए तो आप क्या करो यह लिमिट निकालने के लिए सबसे पहले तो लोग कि अनोनिमस कटना मिला एक से माले मंदिरों को मिला वह लोगी केश में वह मतलए मने मनेंगे पहले पहले दोने मिला को क्या नोर्मल आपनो चुछिर्ट इतोन ओर आनेशन से को डिया है पतलनेशन तोनेशन करते स्कूल से रही बागाए इतना इत्ल utilizz में और इतना इसके प्योंड हुआ है कि पीवलों के किसी दूसरो मां रहा है किसी दुछनीं निएepende पीवाला नहीं लेना l commit जुनेशन को ब्लाव पूरा लेना है तो नॉर्मल और लेना है और दियान देना है इस डॉनेशन के नेशन करना आपको से 5% करना है इस ट्रस्ट को 40 लेक का टोटल डोटीलेशन डिसीव वा था 40 लेक कर दो आप 5% कितना है पूलेग और बिए इसको कंपैर करें वन लैक से किससे कंपर करना आफ़ इन दोनों को लेलो हाई या तूल हला कि लिमित यह लेस कर दो एननोरिमस टोनेशन ड के से तूलेग की लिमीट लेस कर दो बचा कितना थी लेक का आ आई का आपका अनोरिमस यह क्या है या मंदीरों के लिए या मजीदों के लिए इनके लिए मिलता है तो वह तो पुरा नॉर्मल मिल जाता है त्रस्ट को मिलता है तो उसमें क्या विभ्कत नियाव? पुरा मान skilled bc में चला जाता है और कुछ Office Title Journal लिमीट तक क्या म होता है उस चैश्ट्रस्ट उस दॉम्मे मत उसाए ऊफ जान क्यों कपकर लिए 785 % कितना होता है तो बाकी ट्रस्ट के लिए चरिटेबल ट्रस्ट के लिए कर दिया दो टुपड़े कर दिया लिमिट तक तो मालनो नॉर्मल और बाकी मालनो लिमिट क्या है फाइव परसंट ऑफ टोटल डोनेशन रिसीव और वन लेग इन दोनों का हाई है तो अनॉर्मस डोनेशन रिसीव माइनस लिमिट करेंगे यह आजाएगा अनॉर्मस डोनेशन जो वन वन हई वी बीशी में इस स्पेशल टेट से टेक्सेवल होगा और यह वाला पॉइंट हर कोश्चन में आपको मिलेगा जो टोटल इंकम दे जो कोश्चन होगी न हर अगर आपको मदद करती है अगर आपको कुछ कंडिशन पूरी कर देते हो तो गौर्मेंट फिर आपकी मदद करती है वह रोतू होती है तो दान अलग चीज़ है यह गौर्मेंट गांठ कम मिलते हैं ज़सकता है कुछ कर्वां इंटान चीजर दर पोड़ कर घी। लेकिन क्या है? ट्रस्ट की आइटीर जाती है, उस आइटीर में इस लिमिट की कैलकुलेशन में वहाँ गुर्वेजिन भी का उप्शन भी दे रख़ा है, बसला महां गुर्वेजिन का उप्शन भी दे रखा है, तो तो आइटेर आपने फोलो करें क्या, या प्रोविजिन फोलो तो पनको प्रोविजन करना है आइटर मुझे जाओ तो एक अल्टरेटिव बस आंसर नहीं देता है एच पर आइटर चाहो तो आप गवर्मेंट गांट भी ले सकते हैं बस इतना नोड देता है तो आपको क्या करना है इग्णोर करना है गवर्मेंट को इस लिमिट की कैलकुलेशन नहीं देता है क्योंकि चलना है प्रोविजन के अकोडिंग चलना है आइटर को फोलो नहीं करना है क्या चलना है? प्रोविजन के कोडिंग, क्यों कि चलेंगे ऐसे? क्यों कि institute जो फोलो करता है, वहीं फोलो करना है, माक्स चाहिए तो, बाकि माक्स नहीं चाहिए तो आप कुछ भी कर सकते हो, बाकि अगर आप अल्टरनेटिव आंसर दोगे तो वैसे टाइम लग जाएगा, आप मानलों दो आंसर करके आते हो, तो एक जाम में काफी टाइम लग जा है, क्या टाइम होता नहीं है, हाँ चाहो तो आप एक नोट दे सकते हो, कि government grant को भी लिया जा सकता था, एच पर आइडिया, ये नोट दे सकते हो, देना चाहो तो, बाकि आपको government grant calculation में नहीं देना, तुकि काफी सारे teacher क्या होते है, बोलते हैं कि government grant ले लो, ITR के according करवाते हैं, लेकिन institute के according अपने चले, और provision के according चले, तो नहीं है, अब अपना आग जाते है, थोड़े procedure वाले पार्ट पर आते है, 2LA, एक section है, 2LA, यह मोलता है, अगर section 11 का trust को benefit चाहिए, तो उसको registration करवाना है, कहां registration करवाना है, 2LAB, trust की registration का section होता है, या तो 2LAB में करवाले, या 1023C में करवाले, 1023C में हो सकते registration, अगर 5 floor से ज़्यादा की receipt होती है, तो आप वहाँ भी ले सकते हो registration, तो वहाँ कम मिलता है, अगर आपका क्या school, college, university, hospital है, तो वहाँ ले लो, नहीं तो 2LAB मिले लो, अगर आपका मानलो relief for poor वाला काम है, योग का institute है, तो आप जाते हो 2LAB, या आपके मानलो मंदीर है, मस्जीद है, तो कहां जाते हो 2LAB, नगर आपका मानलो खाली क्या है, school, college university hotel है, तो 1023C मिले लो, आप लो, कुछ फराक है, कोई फराक है, सेम प्रोसेस है, सेम चीज़े होती है, सेम तो प्रोसेस है, रजिस्टेशन का, और क्या होता है दोनों में, एक्जमिशन भी कौन सी मिलती है, बताओ, section 11 वाली, याद करो मैंने बता है, तो 1023C में, तो 1023C मे बस फराक कितना है, कि किसी trust की मानलो, खाली school, college, university, hospital है, या मानलो, किसी बंदे ने खाली school वगरा खोल रखी है, तो 1023C का, तो 1023C में ले लेते हैं, तेकि किसी trust की मानलो, मंदिर वगरा है, या school के साथ मंदिर भी है, या मानलो, school के साथ, योग का institute भी है, वो सब कहां जा बस यह खड़क है, यह जान देने के लिए मैंने बता दिया, ऐसा कुछ पूछे करने हैं, अब आगे बता रखा है, दूसरी condition, ट्रस्ट की अगर total income, section 11 का exemption नेने से पहले, section 11 को less करने से पहले, basic exemption limit से ज़्यादा आ रही है, basic exemption limit पढ़ रखी हैं अपने, दाही लाग तीन ल निया, और आगे बता रखा है, तो ही अगेंशन मिलेगी, यह कुछ condition है, बोक्स मेंटेंड करने है, और आगेंशन का प्रोसीजर क्या है, प्रोसीजर पार्ट कुछ काम का नहीं होता, exam के परपस से एक्जाम में आता दिये, exam में फोकस होता है, institute का कि ट्रेक्टिकल पर या case लोग में फोकस होता है, लेकिन अपका pattern मदल उत्यूक है, institute का, अब institute focus किस पर करता है, प्रेक्टिकल पार्ट, तो प्रेक्टिकल पार्ट वह आपसे टेस्ट करता है, यह procedure वागरा पार्ट होता है, कच्रा होता है, लेकिन दे रखा है वनको पढ़ना पड़े हैं, गल्दी से एक आद मर्क्स के MCQ आ जाते हैं, कभी कबार, प्रोसेजर वाला पार्ट होता है, उसमें से, तो प्रोसेजर वाला पार्ट देख लेते हैं, क्या है प्रोसेजर, रेजिस्ट्रेशन लेने का, 12AB में और 1023C में, एज इटेंज बता रखा है, पागल लोग ने फा पार 12AB, हर तरह से आप कर सकते हैं, बगवाद सेक्षिन था हो, वह हर्चु का, अब नया सेक्षिन आ गया, रेजिस्ट्रेशन का 12AB, क्यों आया, 12AB में काफी धांदली होती ही, काफी सारे लोग ऐसे फरजी में, फरजी वारे में क्या करते हैं, ट्रस्ट का रेजिस्ट्रे पीजिबी बीमें, यहां ट्रस्ट लेंड खरीदता है, था कर लोग तो लोग या करते हैं, लेंड करते रहते थे, और लेस्ट करते हैं, इंकम को जीरो करते रहते थे, यह फायदा करते हैं, लोग, तो ओनलाइन अप्लिकेशन करने पड़ेगी, जिस प्रिवेज एस गर मे का पापा नागता है वह करना है थैसा जाते की श्यार कि स्टाइंग से एक महिना पहले रहेए आपको यह तक प्रोवल क्या भी को मिलेगी अ जो थ्री यह तक विलिट रहेगी अब आप अपका परपस है गरीबों की मदद करने का अब कहले करते हो और क्या करते हो पहले ले ले लेते कि अब आपने काम करने शाट नहीं किया गरीबों अब क्या करना है यह तो बूल जब बढ़े करना है जैसे इस काम कर देगा अब कमिश्ण क्या करेगा जिस मंद में इस तो प्रोविजिनल रजिस्टेशन तो ट्रस्ट सभी को पकड़ा देता है अब फाइनल रजिस्टेशन के लिए कमिश्ट ज्यादा चेकिंग करता है क्यों करता है अब कमिश्ट देखेगा कि अपनी एक्टिविटी ठीक से उत्तों कर रहा है कि अर्श बढ़ेज्टिव गरीबों के मंदद करने का अमीरों की मदद तो निए कर सब्सक्राइब करेंगा लोगा अगर कमिश्ट को लगताए अपने प्रकुक्य को को काम कर रहा है अज़र लोग को गलर तो ट्रस्ट को कमिश्ट एक तो रगठेगा से और जो फइनल करनें विलेगा यह जिंद्दगी पर के लिए न रहें रहें अब आगे एक चीज वह रहा है इसमें आपको एक पार ज केंद्दर आपने लेख फाइनल रेजिटरशन एक्टूटी कमेंन्स करों तुछ क्यान ने आपको कुछ कांड करते हुए करते हुए आई कांड करते हुए आपके को जब से सब्सक्राइब का ओपनी को व्यव्र जगा योग की शिखे़ वालोर ट्रश्ट का एक खोड है और होटा लेने दारू की दुपान खोड रखी है रजिस्टेशन केंसी ऊजाया है तीसरा विजिनेस तो अबजेक्टिव वाला है पर ट्रश्ट में उसकी सेपरेट बूक्स मिंटेन नहीं करी उस विजिनेस होस्टिल है मेडिकल की छोप खोल रखिए दिक्कत नहीं यह कोई दिक्कत निए लेकिन मेडिकल छोप की सेपरेट बुक्स मेंटेन नी करी रजिस्ट्रेशन पेंसिर अगला पता रख है ट्रस्ट ने इंकम को प्राइवेट रिलिजिस पर खर्च कर दिया मतलब ट्रस्ट ने एक मंदिर बनवाया जहां ऐसा बोल दिया कि खाली उसके घरवाले रशन कर सकते हैं यह खाली खास लोग रशन कर सकते हैं यह ट्रस्ट ने कथा करवाई और बोल दिया कि इसमें खाली खास लोग आ सकते हैं रिलिजिस ट्रस्ट यह पब्लिक के ट्रस्ट होता है पब्लिक होता है यह पूरे पब्लिक का होता है किसी धरम का या किसी जात्ता नहीं होता है पूरे पब्लिक का होता है अगे बातार है आपको पता पड़ेगा वन फ़ाइफ टीडी एक सेट्शन आएगा जहाँ एक जिट टेक्स लग जाएगा अब तक कर देगा सारे विड्रों की जाएगा आगे बता रखा है यह कार्ड या तो कमीशनर में खुद ने पकड़ दिये यह क्या हुआ यह कार्ड पकड में कैसे आए कमीशनर का बेट ऑच्ट है यह वो ट्रस्ट की चेकिंग कर रहा था घ्रश्ट की स्कूटनी कर रहा था और एउन कर देगा पगला बता रख है यह कांड पकड में कैसे आये डिस्क मेंजमेंट स्ट्रेजी बना रखिए कुछ सी बीडिटी वालों ने मतलब एतरी किसे आर्टिफिशल इंट्रीजेंस आज कल काफी सारी टेक्नलोजी आ गई उसके तुरू की कांड पकड में आगए ट्रस्ट पुराने रजिस्क्रेशल से काम निचला सकता कि ट्र्श गपडिटीव उपरयु और ट्रश ने उसके बेई से रख है अब अप दॉपरयुक्र से एड्यूकेशन कर रहा है कर तो सकता है लेकिन 12 up कि बेनिफिट नहीं मिलेगा कॉन कोंगों से केस पता रखें उपर के दो केस तो फाल्टू एक कार्ड दो केस क्या है ट्रस्ट पार्टिकुलर रिलिजिएस परपरस में अपनी इंकम खरच करता है या किसी कास्ट या कम्निटी में खरच करता है जो आपने उपर देखें तो छोऊब है इन दो केस्मीं बूली जाओ काम मिलेगा कीजिस्थे इंद्रेट्फा पींट से परिर सा पना प्रस रावलिकु को क्च तो जितना फाइदा पिचाए उस इंकम से इसको सरेफें साथ कुश सब इंश्य उठी आ अभी देखं़न में बताता हूं है अर्शण क्या कर रहा है मालो अपने विल्येटिव को अ क्या होते हैं क्या होते हैं पता देल जाएक अब इस रेलेटिव के кв का तरहां देगे रिल्येटिव की नई मार्केट वैलू में बता हूं तो why गुचा एंड है वन लेक की और ट्रस्ट फेलरी कितना देरा फाइफ लेक्ट पार्र देक बताओ कितना है वोलेक्क तो फॉल लेक जो फाइदा बुचाया इस में से ट्रस्ट को सेक्षिन लेनों का बेनिफिट नी बिलेगा पहली बार तो और दो दिक्कते हो जाएंगी यह फोल लेक ट्रस्ट की बन जाएगी डिवन इंकम कि स्पेशल रेट से वर नान फाइब बीव यह एक दिक्कत हो गिया भी तो डिवन इंकम बना दी थेखिन और पैनल्टी अठीव जाएगी 271 इसके लब इख किने संवान फैमने कंचाल नसंदाता यां तो इसके लब आणिज देख मेहत हैं ऑमन सींटाइब। तो फोल लेक का फायदा बोचाई है तो फोल लेक बनेगी टर्स की डिमनीकम कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा इसके लावा फोल लेक की पेनल्टी लग जाएगी यह तो इसने उसको और पुब्लिक से वो चार्ज करता है माज़ो बंलेक्स आपने घंड में ऍसको रिलेटीव को और पब्लिक से वो चार्ज करता है मानलो वन देंग और रिलेटिव को द्रहमशाला कितने में देदी ट्रशने रेंट पे? तो रिलेटिव को पताओ कितना फायदा पुचा दिया ट्रशने? 90,000 का. पब्लिक से तो द्रहमशाला के एक लाग रुपर चार्ज करता है और आपने रिलेटिव को 10,000 रुपर में द्रहमशाला कितना पुचा दिया तो आपने रिलेटिव को एक्स्ट्रा पेमिट कर दिया या कम चार्ज किया जिसका दांता इसलेतिकों पता है और इस लेकंटवु कहारा त्रस्ट मां भालो उल्टा होता है कर दो एक जुसरीर की शैरी एक कि मिलने चाहीं हिए पिर फ मतला फ सुन लेक की शैरी कुछ लेक参 गेए अब कुछ नीज करें ज़सकि आपको अब कोई दिक्कत नहीं लिए के सबस्कों करें हूं एक चीज हो रहे है टरश को अपने फंड्स होते है न वो तो प्रश्ट को 50,000 से ज्यादा का डोनेशन देता है कोई डोनर है जो बनेंगे लेकिन ट्रस्की जो 9 일ुण होते हैं किसी साइव यसक्रेक्त मेद रिलेटिउ होगा कोई पर निजर्ण प्रस्क्रेश्थ रिल्याइटिव रॉनमिकस फाउंडर आधे चिल्रण वगारा वो सब इन ऊप्परवाले लोगों गार जैसे मॉझरणों टरश्ट इसके लापिक सावेसितार की आख वह लेटीव हो गया फाउंडर की वह वह भी मम्मी बापा वह लेटीव पाउंडर के दादा दाधी वह लीडिव आधे सब लोग क्या है रिलेटिव की डेफिनेशन में आएंगे हाँ इसमें ध्यान देना पस एम्प्लोई इस रिलेटिव में नहीं आते हैं आगे वाद आ रखा है पैनल्टी तो मैंने बताई थी रिलेटिव को फाइदा पहुचाते हो तो सेफ में पैसे रुकता नुए क्या बता रखते तो बैंक टॉस्ट आप्ला पैसा रख सकता है बैंक चाहिए कोप्रिटी बैंक पॉस्ट आफिस सेलेंगे जैच कोफे बैंक और पोश्ट ओफिस सेविग्मेग, बसती, NBFC को वनिए द्यादे न, NBFC को रिस्की माना इनोने, NBFC को सेफ़़ोन नी माना इनोने, आगे बात रखा है, टरस्ट पब्लिक सेक्टर कमपनी में भी अपना पैसा जमा कराई सकता है, दोटेटें में निलता है लेकिन सेफ हो तेंट सब्सक्राइब एम थाट वाली युटेल वाली उनडेज्ट हमाली उसमें लागा सकता बाकिस मुचल में यूचिल वाली नहीं एसके लाव लाव लेंडेड वुलिंग में कर सकता है काप सी शायस कुछ कुछ सपेसिफिक केस बता राखे जहाँ आपन टरश्ट के इंकम निकालें refuse कह लेंगे उ Nancy ऐसे case जहां Trust को Section 11 का benefit नहीं मिलता और Trust का registration cancels भी नहीं होता, देखो Trust का registration cancels हो गया कुछ स्टार्टिंग में बताया था ट्रस्ट का अब्जेक्ट की कौन से है जेनरल पॉब्लीक उटिलिटी वाला और विजनेस से 20 परसंट से ज्यादा चली गई ट्रस्ट को सेक्शन 11 का बेनिफिट नहीं मिलेगा एगर मैंने बोला था रजिस्ट्रेशन कैंसल नहीं होगा तो एक सेक्शन 11 को लेस्ट करने से पहले बेसिक एक्शन लिमिट से ज्यादा आ रही है लेकिन ट्रस्ट नहीं तो बुक्स मेंटेल नहीं करी या ओडिट नहीं करवाई तो क्या होगा ट्रस्ट को सेक्शन 11 का बेनिफिट नहीं मिलेगा तो ऐसे तीन केस में ट्रस्ट की इंकम कैस अब रेवन्यू खर्चों में भी ध्यान देना एक वो TDS वाला section और कौन सा cash payment वाला section यह अप्लाई हो यह लाइस करना चार चीज़ों को छोड़ कि कोई खर्चा आपने कोर्पस से किया है रेवन्यू खर्चा वो इग्नोर कर देना वो लाइस मत करना किसी पर्षन को donation दिया तो वो भी लाइस मत करना और कोई low setup मत करना और बाकी revenue खर्चे लाइस करना ट्रच की gross receipt लेलेना चाई corporate donation मिले कुछ भी ले ले आपको पूला taxable करती है माइनस revenue खर्चे लाइस करने है revenue खर्चों में भी आपको TDS वाला और cash payment वाला section लगाना है दिसलाओ होते हैं तो दिसलाओ करने है और चार चीजे लेस नहीं करना किसी पर्षन को ट्रक्षन डोनेशन दिया है तो डोनेशन लेस ही नहीं करना और और capital खर्चे लेस नहीं करना यह आएगा पर इसका कोशन नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा कुछ मैनित कंदी नहीं इसमें रहा है फिर आप निकाला उसके total income वह आजा आता है यह वाला तो कुछ कामपा नहीं होता अब एक section वर बचा हुआ है section 1 inside BBI आई जो बार-बार आजाता डीम इंकम ट्रस्ट को जह और यह इंकम इसको पने specified इंकम भी बोलते हैं ट्रस्ट को specified यह इंकम हो रही है उस पे section 115 BBI में special rate 30% से tax लगता है कोई खर्चे का किसी भी चीज़ का reduction नहीं नहीं लेता बिलकुल लाश्टी लाश्ट को separately दिखाते है कौन सी होती हो डीम इंकम सबसे पहले में बताए तक आपने corporate donation आपको मिला ट्रस्ट को और उसको से safe mode से जमानी करवाया कहीं और खर्च कर दिया या तो कहीं और जमा करवा दिया बंजाएगा डीम इंकम दूसरा यहाद करो 11-1-B यहों से आपने वादा किया था डीम एप् तीसरा 11-3, income accumulate set apart कर दी आपने, income accumulate set apart कर दी या तो गलत use करते हो या use ही नहीं करते है बंजाया कर डीम इंकम इसके अलावा यूस में खर्च कर दिये बंजायाएगा डीम इंकम जित्ते पैसों से बाहर खर्च करें वो बंजायाएगा डीम इंकम पर इन पर लगेगी special rate 30% और इनमें से कोई deduction भी नहीं मिलेगा ना 15% वाला मिलेगा ना 85% वाला applied वाला मिलेगा कुछ नहीं मिलेगा पूरी की पूरी आपका question आएगा charitable trust को section 11 का benefit मिल रहा है अब अब अपनको उसकी total income निकाल निए total income भी निकाल निए टेक्स निकाल निए चारी टेवल यह religious trust का question आएगा कैसा आएगा question format में मना रखाऊं ताक्कि आपकी गलती ना हूँ अब question में आपको देखो मैंने तो सारे point यह लिख रखे हैं पर इतने सारे point question में नहीं आते हैं कुछ point आते हैं ऐसा नहीं हो था कि जितने point अपने पड़े सारे point question में आ जाएगे इतना बड़ा question नहीं आता कभी भी आते हैं और उनके वेस्टेपन आसर करना होता है अब सारे point देख लेते हैं question में आपको दे रखा yag question में लिखा हूए और या question में आपको दे दिया upor तो कर देंगे इसको निल लेकिन वालनों कोर्पर दोनेशन कोश्ण में मिला आपकोte लेका पर कोश्डirm accepting किया मतलब कहीं होगा वो बंजाएंक से सके 27 mi technology आ पर सो दिखाए अगर दिखाएंगे लिए इज दिखा नृ दिखाएंगे ज़ए जिए लिमोंप Kollegin चुह को अधित लेकर कर वाली सब्सक्राइब करेंगे उपर में एक दिखा डिमेंगे ईक एक परककी है कंदी पुरी ख़से फुरीय क HERE निल दिखाएंगे, निल दिखाना जलूरी है जहां देना, ट्रस्ट को मालो 10.3 रिसी वाली इंकम है, कौन सी वाली, ट्रस्ट की स्कूल, कोलेज, उनिविश्टी, होस्ट होटेल है, या तो गवर्मेंट दिखाएंगे, या एग्रिगेट रिसीट, अब 2 रुपीस 5 क्लोड ह तो मालो ट्रस्ट की एक स्कूल दे रखिया, कोश्ट में, ट्रस्ट की एक स्कूल दे रखिया, कोश्ट में 3 क्लोड की रिसीट दे रखिया, क्या दिखाऊगे इसको, इनकम ने देखेंगे, ग्रोस रिसीट, ग्रोस रिसीट 3 क्लोड तक दे रखिया, कुनी निल दिखा दे या मालों ट्रस्ट को ऐसा दे लिए एक स्कूल दे रहा की थ्री ट्रेश्ट एक होस्टे डे रहा का है फोर प्र्रेश्ट मात गरते ना थ्री प्लस फोर एंग्रिगेट फाइफ ट्रोड से ज़ादा चाला गया अब नेलमत कर देना अब क्या होगा तो ऐसे कोई स्कूल कोलेज उनिश्टी विटिलें ट्रस्ट के जो पॉइंट थ्री में है एक्रेट रिशीट फाइव क्रोड से जादा है तो उनको आपनको अमौंट लेना है उनका और उनकी क्या लेनी एक ग्रोस रिशीट लेनी है ध्य कि आपको अगर फाइव क्रोड से ज्यादा है तो फिर वो पॉइंट ठी में चली जाती है और पॉइंट्ट फ्री में चली जाती है तो फिर वो न जाती है प्रेश्ट का योग का इंस्टिटूट है योग की सर्विस देता है और उसकी ग्रोश इसको निल दिखाओगे या लोग निल मत दिखा देना लेना है वह निल कब दिखाते हैं आपकी स्कूल है पोलेज है यूश्टिटी है और चार्च जोग एक्जिमस निरखी हो फाइफ किसके लिए खाली स्कूल को लेज यूश्टी यूश्टिटी और चार्च कोई और इंस्टिटूट है तो इसकी अगर इसी 10 लैक भी दे रखिया है कुछ भी दे रखिया है पूरी की पूरी लेंगे एक्जिमस मत दे देना फुली अग्यम्ट वाला आगे देरा कर लेक्ति परसेंट का स्टेश्ट के लिए सब बूल जाओ आट आप तो सीधर अगर दे लेघ्व है कि विजनेश कि वह जो मेरुन दे लेड़ने पी घृन रहा है कॉर्पस मिलता है तो निल दिखाएंगे वह टो इनकलूडिंग एनोणिमर्ज डॉनिशन निकाला था चाहिए ट्रस्ट का पाने लाश्ट इलाश्ट चलाएगा लेकिन जो अपने नॉनमल मना था य। इसके अलावा मालो कोई प्रश्ट है उसको अनोनिमस डोनेशन मिला तो उसको भी क्या मैंने गे इसको यहां लेंगे यह वह इनकम इन सब का टॉटल कर दो इन सब का टोटल करोगे इसमें से लेस्ट करोगे 15% का इस टैनल डिदूशन यह लेस्ट करते हैं आपका रिमीनिंग आ जाएगा 85% रिमीनिं यह लेस्ट करते हैं इसमें कुछ पॉइंट देप्रिशन इंग्नोर करना कोई खर्चेव में प्रिवेंट नहीं काटा या जाएगा वह सब पॉइंट आपको याद रखने हैं वह सब फोलो करके आपको यह लेस्ट करना है इसके अलावा एक अपने पढ़ा था दिम्न यह सब सब्सक्रय मान सकते कुछ वाले कर सकते वह लेंगला । अगर ट्रश का सकता है कॉलिस केंषर में को फरक नहीं है प्रस्ट को खर्चे पेड़ बीसी पे लागोते हैं बसे एक फरक आएगा यह वाला बस यह फरक आएगा क्या फरक आएगा अगर ट्रस्ट को इंकम रिषिव नियुई उसको लेस नी करते हैं उसको लेसं करते हैं ट्रस्ट के लिए लास्ट के खर्चे ज़्यादा थे अथे चेंआ आक दूकर चाओब है। पूरा मत कर देना एक चारिट निकालते हैं और एक बैलेंस बैलेंस आया है लिमिट तो नोल जाता है वो यहां दिखा देंगे और दिखा देंगे और दिखा देंगे करते हैं यह से वाधा दोड़ते हो अगलत यूज करते हो या यूज नहीं करते हैं इसके लाव आपने फंस करते हो जितने फंस आपने कहीं इंवेस्ट किये यह संबढ़ जाएंगे इंकम जितने में देर रखें यह आप सेपरेटल यहां और यह आजाएगे ट्रस्ट की सर्चार्ज एड़ करना है या नहीं करना वह देखो क्या देखो टोल्ल इंकम देखो क्लिमिट को क्लोस करते हैं नहीं करते हैं कौन से लिमिट लगेगी इंडिज्वल एचुएफ एओपी व्यू आई आटिफिशन जूरी परसंट ट्रस्ट इस कैटेग्री में आता है अब दो इस टेबल को अच्छे से द्यान दे देना गलती कभी भी नहीं होगी इस टेबल को अगर आपने अच्छे से लेख लिया तो सब पोईंट मैंने कहा लिए जो भी पॉइंट हो सकते हैं सारे के सारे मैंने हो इन पर म्हाना चीए कौन कौन से हमान को बन सिक अख यह था charitable trust और religious trust का tax session कैसे होता है वो अपन ने देख लिया अब देख रहे हैं न अपन charitable और religious trust पर लगता है exit tax अगर trust क्या कर देते हैं, can't कर देते तो इनकी लगता है exit tax section 15 TD में इनकी accredited इनको मिलता है, यह tax होता क्या है मालों कोई trust section 10 quantity 3C में या तो या 2LAB, दो section होते हैं जहां trust registration लेता है, उनमें register था, 10 year से register था 10 year से उन section के मज़े नहीं रहा था, current year में trust ने उच्कांट कर दिया और commissioner ने उसका registration cancel कर दिया, तो आगे तो उसको section जा बोलते हैं 2LAB बगरा का section 11 का benefit नहीं मिलेगा, चलो ठीक है, नहीं मिलेगा लेकिन पहले 10 year में तो उस नहीं ले लिया, section 11 का benefit, तो उन benefit को income tax वाले हां withdraw कर देंगे, withdraw कैसे कर देंगे, उस trust की accreted income पे exit tax लगा देंगे, अब exit tax कैसे लगता है, MMR की rate से, और यहां MMR 42.744% नहीं है, इस section में ध्यान देने, section के लिए MMR 42.744 नहीं है, 34.944%, बस खाली इस section के लिए MMR कम है, क्या है 34.944, कैसे आईए, 30% tax है, 12% का surcharge compulsory, और 4% का stress compulsory, वैसे MMR में क्या होता है, 37% का surcharge होता है, लेकिन यहां 12% का है 12% का क्यों है यहां पर, इस tax को मानते हैं, अपन distributed tax, distributed income का tax मानते हैं, जैसे byback का tax होता था था ना, byback अलम पड़ाया था मैंने, company को ही tax जेना पड़ता है, महां tax की rate आई थी 23.296, वैसे ही यह tax क्या है, distributed tax, और एक memorandum आ रहा है, वो memorandum बोलता है, distributed tax पर कभी भी सर्चाज 12% से ज़्यादा नहीं होता है, तो section में तो लिखता है, MMR लगेगी, यह distributed tax है, इनको change करना पड़ गया, 12% करना पड़ गया, नहीं तो क्या होती rate, 42.74, 40 होती rate, पर उस चक्कर में, distributed tax हैंगे, यह कोई income नहीं है, त्रस्की कि कि किसी head की income मेलेगी, ऐसा कुछ नहीं है, यह बिल्कुल separately निकलती है, और same buyback की tax से रहे, 14 days में payment करना पड़ता, जैसे buyback का tax बिल्कुल separate निकलता है, किसी head में नहीं जाता, वैसे separate निकलता है, और 14 days में payment करना पड़ता है, अब यह कौन-कौन से case में निकलता है, ऐसा कोई question पूछेगा नहीं, लेकिन देख लेते हैं क तो क्या करना पड़ता है, तो 30 days में fresh registration के लिए apply करना पड़ता है, या तो trust ने fresh registration के लिए previous year के अंदर apply ही निकला, या apply तो करा, लेकिन commissioner ने उसका application reject कर दी जा, तीसरा case, मैंने बताया था trust की जो registration है, final registration, five year के लिए valid होती है, जिन्दगी पर के लिए होती है, five year बाद trust को क करना पड़ता है, renew करवाना पड़ता है, अब trust renew नहीं करवाता, trust renewal की application नहीं करी, क्या होगा, registration खतम, understood हो गया हो, तो इस case को क्या बोलते है, trust का non eligible form लिए conversion होती है, तीन case, या तो trust का registration cancel हो गया, कुछ का हैंट कर दिए, trust ने object modify किया, या तो fresh registration लिए apply ही नहीं करा, apply किया, application तीसरा, trust ने अपना application, trust ने अपना registration renew नहीं करवाया, trust ने अपना registration renew नहीं करवाया, तो क्या होगा, वो अन्रेश्टेड हो गया, तो in case म क्या होगा, trust की accredited income लिए बाद की एक अगला पताराकर, trust का एक ऐसी entity में merger हो जाता है, जिसकी object अलग है, trust का object था है, education का, और trust का merger हो या किसी company में merger हो गया, trust का, जो 12AB या 1023C में register ही नहीं है, ऐसे merger हो गया, तो क्या हो जाएगा, अग पर अपने असेट्स दूसरे register trust को distribute करने होते है, ऐसा नहीं कि अपने असेट्स वो अपने रिलेटिव को distribute करने है, ऐसा नहीं होता, या अपने founder को और donor को distribute करने, ऐसा नह तो trust को अपने asset, किसी दूसरे register trust को distribute करने होते है, क्यों करने होते है, trust public property होता है, trust क्या होता है, तो trust को और तो trust को या दूसरे institution को 12 months के अंदर अंदर, जिस मंत्रे desollution होगा, उस month के end से 12 months में अपने asset distribute करने होते है यहां शाट के ने शाट ब्राइब करने यह प्राइब यह नहीं था है यहां कि आपके शचार अलग से सच्छा लगादेना इसमें already include है, इस rate में already include है, यह होता है aggregate tax, अब बता रख है, आप assets की value लेते हो, तो assets जब लोगे, तो तीन assets आपको ignore करने हैं, तीन assets पे aggregate tax नहीं लगता, अपने assets की value लेते हैं, आप credit income हीकालते हैं, तो assets को लेते हैं और उसमें से liability हटाते हैं, तीन assets दे रखें जिनको आपक खेती की income से purchase किये थे, ट्रस्ट ने कैसे purchase किये थे, एग्रिगल चाइए income से purchase किये थे, जैसे मालो ट्रस्ट ने 2 crore का एक asset था, building थी, जो ट्रस्ट ने एग्रिगल चाइए income से purchase करी थी, तो यह 2 crore की building पे aggregate tax नहीं लगेगा, इसको यहाँ calculation में मत लेना, क्यों नहीं लेग इसको invest किया है, तो उसको invest करके जो asset खड़ा किया है, उसके कोई tax नहीं देना, वो income तो वैसे भी एग्रिगल चाइए income से कोई asset खरीदा हुआ है, तो उस asset को आप ignore कर देना, वो asset कुछ काम का यहाँ नहीं है, कोई काम का asset नहीं है, उस asset पे aggregate tax नहीं लगेगा, दूसरा है, कोई asset ठर्श ने कम purchase किया, जब trust register था ही नहीं, मतलगा जब trust को ब्रख रेट हुआ, जब trust register हो जाता है, register trust को मिलता है, तो जब trust register था ही नहीं, तरब trust ने माळले 5 लेक की land purchase कर रही थी, या trust ने 10 लेक के share purchase किये थे, उनको भी मतले ना, उन पे भी एक टेक्स नहीं लगेग और तीसरा Desolution वाला Case है Trust का Desolution वह रहा है Trust क्याला 13 months में जो asset डistribute कर देगा दूसे reset को उन a set में भी एगई tex में लगएगा उन को भी इगउल कर देगा जितने perceptions ने दूसेchn Lowstar को distribute कर दिए उन पे भी एगई tex में लगएगा तो तीन ऐसे asset है यह मतलब होता है इनको करते हैं अगर लिया है आपने पूट racing कर на ऐसे माल लोग प्रस्ट था मुणन खड़ा हुआ हुआ है और तो क्या अगा अधा्या अरहा है तो इन तीन इसट की को इलाईटी को भी लेटी बुक्स में आ रही है तो इन तीन असट लाइवलेटि को भी करना है उसको लेस्पना लाइवलेटि को भी का करना आपको बहुकत, जब अशेट ही हटाর रहे हो तो साइक्ट यहां लेोगा आप क्से वाइवलेटि की करूगे कुछ काम का नहीं है आप को में सी में सी म्ह neighboring की है एक और है कि अगर ट्रस्ट का नोन यॉनलिघा वाला के स यह डालन के वाल फ्र मियों यह पूर लेलो तो जितव तो शेन इंदिन की आपको आपको ओपने अपनको आसे अको जो रहें कि अज़ा है यह तो कहीं पर निया दो इसके लाबाए इनको इंको मानते ही नहीं यह तो कहीं पर तो इनको बाकि तीन वो चोड़ने अब बाकि एसट की क्या लें आपको एसम्वी ले लिए अब एसम्वी निकालों के कैसे वो देखते जाओ यहां क्या लेंगी वह देखो किसी चीजी की अपने ओपल मार्कित वल्यू लेते हैं किसी की बॉक वल्यू यहां क्या लेंगी आपको एसम्वी लेंगे वो देखो लेकिन मानलो वैलिशन डेट की दिन इस्टो के चिंज बंद था बंद था उस दिन तो वैलेशन डेट से जट पहले जी तिन भी ट्रेडिंग होई है जी तिन में इस्टो केचिन खुला होगा दा उस दिन की क्या करो लोगर राइस का एवरेज करते हो ठीक है दूसरा अन Fleisch चैयरं ड्रैपाता रहरा हो उन्हें कोछ रहेर है luck लुक सफे रहार है अनकीतोर और झोट्र हिर्स बंटन सब्रेंग और दो करांट नियुक आ रिकIt अब अन्ोर्टस्ट अलिफ निश्ट्र की डोलुब ऐसे माझनों एक ट्रस्ट है उसे क्या रखें एक कंपनी है पारले प्राइवेट लिमिटेड इसके सेर्ट सेर्ण के लिए बस प्रिश्ट करने के लिए उस प्रिविट कंपनी का या विद्वालेशट के लिए आपने को पैलेशन करनी है पर आपने को पैले की वेलशन करनी पड़ेंगी कैशित की वैलिविशन करनी पड़ेंगी और इसमें इस से माइनस से किया उस पाले प्रइवेट लिमिटेड की वैलेंसित उचाने पड़ेगे उसकी असे की लेंगे एपलेट पाले मैलेंदाद करते अप्रमीट के वैले टाकर देगए पी ये पीजिय क्या है पी उस पाले की टो टोल टोटल पेड़प कितनी है और पीवी क्या है ट्रस्ट ने कितने के शेर सेल करेंगे अब असेट की वैल्यू कैसे लिए अगर इस कंपनी की बैलेंशेट में इस अनलिशेट कंपनी की बैलेंशेट में अगर शेर सेक्रिटीज इम्मुविल प्रप्रप्रटी बुलियन जूल्री प्रिस्ट ना रहे है इनकी तो लेलो एस अपर लिक कंपनी की बैलेंशेट में अगर टीडियस टीचेस एडवांस टेक्स डेफर्ड रेवन्यू एक्पेंटिचर आ रहा है तो यहां भी इंगूर होगा इनको देहार करेंगे इनको स्लम सेल में इग्णोर करते हैं तो इनको इग्णोर कर देंगे अब पाले प्राइविट लिमिडेट की बैलेंशेट में जो लाइबिलिटी सारी है उनकी लाइस करनी आपको बुक वैल्यू लाइस करनी है लेकिन लाइवलिटी में 6 चीज़े इनको इएक लिएक करना एक डिएटर सोप्लास नी करने एक डिएटाथ न लाइस नी करना है उसमें आभी त्रस्ट की लाइडीटी लाइस करेंगे जहां भी सीं Dh पर दूसरा, ये शह चीज़ लिटि में इंग्नोर करते हैं, इनको लाइस नहीं करते हैं, वागही सारी लाइस कर दे ये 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 शह चीज़ इंग्नोर करते हैं, तो आपको क्या करना है, A plus B minus N, यह निकाला, डिरेक्टली 20% करना है, फिर आपको divide by PE into PV करने की जुरत्म है, फिर percentage में रखे होलिंग, तो बिल्कुल सिंपल है, A plus B minus N निकाला आपने, into 20% या into 30% जो भी है, उस सेंट परके दिखा दो, सिधा जाएगा, valuation, कि ट्रस्ट ने जो उस unlisted company के share side कर रखे है, उनकी value क्या है, वो निकाला है अपनको, तो उसके लिए क्या करना है अपनको, उस company की value उठानी पड़ेगी, इतने कांग करने पड़ेगी, उस company की value उठानी पड़ेगी, A plus B minus L करना पड़ेगा, A plus B minus L, और ध्यान देना, यह valuation जो कर रहे हैं अपन अलग तरीके से, और valuation कहा होगी, इंदे गवरों वो अलग एक्ट है, black money act में होगी, black money act में होती है, वो थोड़ा सा, अलग एक्ट हो गया, बस, और वहाँ valuation जो होती है, जैसे अपन trust में कर रहे हैं इस से मिलते जुनती थोड़ी होती है, अब trust की benefit में वालों इम्मूवब पुपर्टी आ रही है, land of building अ इनकी जैसे में,aráकस खरेंद से टॉनिटि वेलिव निजडिया से लिगुण में, इसी सáriटि वेलिव सा, इसक्तों कार Kathy, Lakes lie액 का रहे है, इन सबकी, इनकी open market value और book value बुक वेल्यू उकल टू ओपन मार्केट वेल्यू दोनों सेम होती है जो बुक वेल्यू वही मार्केट वेल्यू है तो चैस और बैंक की आपको कोशन में बुक वेल्यू दे रखा होगा तो यह है इस तरह से आपको value लेना है अब लाइवली डेस की वेल्यू लेस्स करने लाइश करने है वही है वही बुक वेल्यू लेस्स होती है पास चीज़ें शोड़ना है एक तो corpus capital accumulated fund थ्रश्च की case में आपने क्या बोलते है उसको capital को प्रोविजिन फोर टेक्स प्रोविजिन फोर अनसरे लाइन नों करते ना आप बोलो गए कि मैंने चीजी बताई थी त्रॉम सेल में भी और यहां भी चीजी बताई थी जब अमने कंपणी का वैलिशन किया एक चीज कहीं है चीज क्या छोड़ गए डिविडेंट डिविडेंट क्यो छोड़ गया डिविडेंट होता ही है तो बाकी कोई फरद वही चीज है, Corpus Capital Accumulated Fund ये क्या है? एक तरीके सी Paid Up Capital वही तो है Paid Up Capital बोलते हैं, बाकी अससी के लिए Capital बोलते हैं, Trust के लिए क्या बोलते हैं, Corpus Capital या Accumulated Fund तो वो नहीं लेना, Digit Sensor Plus नहीं लेना, Provision for Tax नहीं लेना, Provision for Uncertained Liability नहीं लेना, ये 6 चीज़े नहीं लेनी, इनके अलावा बाकी Liability आप less कर देना, आप कुछ अदर Point बदा रखें, एक टेक्स जो है आपका Additional Tax है, ऐसा नहीं कि इसको आप Normal Tax से Set Up करना होगे, अलग से आपको इसको पेमेंट करना है, Central Government को पेमेंट करना है, और 14 days के अंदर पेमेंट करना है, अब 14 days में पेमेंट करना आपको इतना याद रखना है, अब count कैसे करोगे, वो याद रखना की जड़ोत नहीं है, फिर भी देख लो count कैसे करेंगे, मर्जर का केस है, तो मर्जर की डेट से 14 days में पेमेंट करना है, तो इसके बाद आपको 14 days में पेमेंट करना है, इसके अलावा तीन केस और बच्चे अपने, एक तो रजिस्टेशन केंसलेशन वाला और एक मोडिफाई उप्जेक्ट वाला, पहले यह उठाते हैं, कि यह तो कमिशनर ने आपका रजिस्टेशन कैंसल कर दिया, या आपने अब्र बच्ट yard करें, lligation करी लेकिन आपका कमिशनर ने अपकी काध पास किया, आपके एक राइट होता है, कि शुख बसिए इस सब्सक्राइब नहीं से अपर सब्सक्राइब कर सकते सब्सक्राइब रूबिब में कि अव्यायन्ट्स क्या चीब करते हैं तो जैसे यह चीव हूं आपको पता था 60 देज में आप जा सकते हैं लेकिन आपको पता था 60 देज में जाने का वह एक्सपार हुआ उसके बाद के 14 देज में आपको आपको अपने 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 कर वाया यह आपको एक टेक्स काम का नहीं था एक बार देखना चाहूत देखो पस याद रखना फोर्टी डेज में इतना याद रखना आप एक बार देखना यह आपको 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 इंट्रेस्ट लगेगा यह जितना आपका एक टेक्स इंकंपेंडी लगेगा एक टेक्स रहें कैसे निकालोगे मैंने शिखा दी आपको बाई बेक वाले में एक्जाम्बल लेके शिखाया था वो एक्जाम्बल देखे न बाई बेक वाला रिविजन देखना वह में ने करवाया था अब आप एक्जी टीक्स का फोर्टी डेज पेमेंट नी करते हैं दिखकतोर हो जाएगी ट्रस्ट को ट्रस्ट के प्रिंदिवल विच्टर को ट्रस्टी को असेसीन डिफोर्ट बनाये जाएगा अगर फोर्टी डिफोर्ट नी मिलेगा पैनल्टी ठुखेगी आप तो इतना टेक्स जमानी कर रहा होते हैं, पेनल्टी ओर ठुप जाएगी, टेक्स तो देना ही है, पेनल्टी ओर रो, यह था है, टेक्स का कंसर्प्ट जो अपने पूरा देखी था, अब अपन, टेक्सेशन देख रहे हैं, पॉलिटिकल पार्टी है, और इलेक्टरल ट्रस्ट का जो ए पी काफी सारी इंकम एकम हो जाएंगी, क्या क्या का हास्प्ट इंकम हो जाएगी, पारस्प्ट का क्योंडिकरल इनकम हो जाएगी पुरी एकेम पुरी पूरी होगी, बस एक income taxable होगी, अगर पुलिटिकल पाटी को मालोगी को बिजनेस है, पुलिटिकल पाटी का एक रेस्टोरेंट है, एक कैफे है, उससे जो income हो रही है, वो क्या होगी, फुलिट एक सारी income फुलिट पूरी होगी, अगर पाट्चो पंड सब्सक्राइब करते हैं तो क्या है सारी इंकम करते हैं सब्सक्राइब करते हैं जो वोईलेशन वाला पार्ट है वो टेक्सेबिल करते हैं जैसे मालूब अब प्लिटीकल पार्टी के बीच के बीच के अजेंट होते हैं बिचोली होते हैं पिरीकी से बिचोली होते हैं जिनके उपर Election Commission of India निग्रानी रखता है और इनको CBDT से क्या लेनी पड़ती है, approval लेनी पड़ती है, CBDT से, यह क्या करते है, political party के लिए चंदा ही खटा करते है, political party के लिए भीग मंगते हैं, को इलेक्रोलिटर्स, किसली भीग मंगते है, political party के लिए भीग को मंगते हैं, यह इनको काम क्या होते हैं, लोगों से चंदा ही खटा करनेगा, तो इनको जो donation मिला, electoral interest को, लोगों से, वो exempt हो जाएगा, वस उसके लिए condition है, इनको जो भी donation मिला, उसका 95% इनको political party को distribute करने है, यह से मानलों इनको 1 क्रोट का donation मिला, तो कम से कम 95% कितना है, 95 लेक, political party को distribute करने ह क्योंकि इनका पैसा नहीं है, यह तो बिचोली है, एजेंट है, political party के लिए donation ही खटा करने है, तो 95% तक इनको distribute करने है, बागी है, अपने पास अख सकते है थोड़ा बहुत, लेकि 95% इनको distribute करने है, इसका मतलब क्या हुआ हुआ, जैसे मानलों, लास्ट येर, donation मिला था, इनको, वन करोर का, और इनको distribute किया हमानलो, donation receive, last year, लास्ट येर की बात करते है, वन करोर का मिला, इसको, इसको, इलेक्रोरल टरस्ट को, और donation इनको distribute कर दिया, last year, 95 lakh का, balance इतना बचा है, इनके बास, 5 lakh का बचा, 95 lakh इनको distribute कर दिया, last year इनका donation एक्जेम्ट हो गया, क्योंकि 95% इनको distribute कर दिया, कम से कम 95% इनको distribute करना होता है, current year में इनको फिर से donation मिला, 1 crore का, current year में फिर से 1 crore का मिला, अब current year में कितना distribute करना एक्जेम्ट करवाने के लिए, 1 crore का 95% नहीं करेंगे, 1 crore और पुराना balance जो इनका पचा हुआ है, 5 lakh, 1 crore और प्लस 5 lakh, इसका करेंगे 95%, बलाब पुराने balance को मिलाएंगे, current year में जो donation मिला वो लेंगे, और पुराना जो balance पड़ा हुआ है इनके पास, उनका aggregate का इनको क्या करना है, उनका aggregate का 95% distribute करना है, अगर इनको donation एक्जेम्ट करवाना है, अगर इक कम distribute करते हैं, तो इनका donation की income के हैंड से क्या हो जाएगे, टेक्स से बनाँ जाएगे, यह क्यों की आगया है, ताकि एक टुप्चाप, political party को donation distribute करते हैं, खुद ना खा जाएगे, आगे बाता रख है, electoral trust को और कोई income होती है, तो फुली टेक्सिवल होती है, आप लोगे और को इनकी income होगी इनको, मालनों इनको जब donation मिलता है, तो क्या करते हैं, बैंक में FD करवा दे जाएगे, या बैंक में पटक्के रखते हैं, तो इनको interest लगरा मिल जाता है bank से, तो बस वो interest की income होती है, इनको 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 को इनको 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 इनक अपना एजेंडा चलाने के लिए, इंडिया को बरबाद करने के लिए, इंडिया में फंडिंग करते हैं, फंडिंग किसको करते हैं, इन पॉलिटिकल पार्टी को जो उनके एजेंडा को सूट करते हैं, कुछ पॉलिटिकल पार्टी होती हैं, जैसे कश्मीर में एक PDAP, तो पाकिस्तान से इसको funding मिलती है, कि इंडिया को गालिया दो, यह भारत को गालिया दो, और पाकिस्तान की तारीफे तरो, तो funding आती है, अब funding ना हो, ऐसी foreign funding ना हो, इस कारण ना कर रखे कि यह foreign की funding नहीं लेंगे, लेते हैं, अगर ऐसा कांड करते ही है, तो इनको election commissioner of India दस और इनकी जो political party है, इनका जो मालिक है, political party, उसका registration cancel हो जाएगा, पहले, political party होती थी, PFI, इसका काम दंदाई क्या था, इसका काम दंदाई ये था, कि वो इंडिया के बार से funding जोटाती थी, और इंडिया में गंदे काम करवाती थी, या तो, इंडिया में अपनी ideology थी, उसकी की वगड़ा बनाती रहती थी, तो उसको government भी किया था, तो इस कार्णी उनको मना कर रख है कि forum की funding ये ना ले, ये सब था, अब इसमें एक चीजोर है, अगर कोई बंदा donation देता है, donation to political party या electoral trust को, तो क्या होता है, बता हूँ, deduction मिलता है, कहां मिलता है, याद करो, ATGGV, ATGGC में, company देती है, तो company को मिल जाता है, ATGGV, Indian company, बागी कोई अगर अगर, ATGGC में, deduction मिल जाता है, उस assessi को, मैं इनकी बात नि कर रहा है, ये तो receive करने वाले है, मैं उनकी बात रहूँ, जो donation दे रहा है, ATGGV, GGC मिल जाता है, पस वहां क्या था, वो cash में donation नहीं दे सकते है, बा इस chapter में, जो taxation of charitable trust है, वो आप अच्छे से बढ़ लेना, उसका question हमेशा exam में आता है, या तो total income निकालने का जाता है, या एगगी tax निकालने का था, कभी कदार उसका theory question गयाता है, मैंने total question आपको class में करवाये थे, उसके जितने भी question थे, इस chapter के, total मैंने class में करवाये थे, निकपा लिकपा के आपको सारे question करवाये थे, उनको ये पर और देख लेना, फिर भी कोई doubt वगएर आए तो आप मुझसे, पूछ लेना, अभी के लिए इतना काफी, thank you so much, रादे रादे, Hare Krishna,